हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी Exam Helper में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Ntpc की लाइव टाइपिंग करके दिखाने वाला हूँ। कुछ चीज़ें हैं जो आपको बतानी है जिससे आपके doubt क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैं टाइपिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। तो देखिए, स्टार्ट करते ही आ, क्या हुआ, मुझसे गलती हो गई। देखिए, तो मैंने पर मैंने बंद नहीं किया, ठीक है। तो इससे आपको ये भी नहीं लगेगा, देखिए दूसरी गलती हुई तो आपको ये नहीं लगेगा कि मैंने कुछ एडिटिंग किया है। बिल्कुल लाइव टाइपिंग आपके सामने चल रही है। और इसमें आप पैराग्राफ देख सकते हैं, अच्छा खासा पैराग्राफ है, मतलब कोई भी छोटा मोटा पैराग्राफ नहीं कि बिल्कुल ही सिंपल पैराग्राफ आपके सामने रख दिया हो बच्चों वाला। तो इसमें देख सकते हैं आप, नंबर भी दिख रहा होगा आपको, कॉमा भी दिख रहा होगा, ठीक है, और बोल्ड करने वाला भी दिख रहा होगा, और आगे आके स्पेशल कैरेक्टर भी दिखेगा। तो बहुत अच्छा खासा मैंने पैराग्राफ यहाँ पर उठाया, कोई भी सिंपल हलवा पैराग्राफ नहीं है, ठीक है। तो इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है कि आपको इसमें कुछ चीज़ें बताऊँगा, तो वो मैं बताऊँगा जब ये वीडियो जो है एंड हो जाएगी। ये लाइव टाइपिंग देखिए दस मिनट की है, फिर मैं आपको इसका जो स्कोर कार्ड निकल के आएगा वो दिखाऊंगा। और मैं इसके मैं डेली तीन तीन टाइपिंग करता हूँ दस दस मिनट की, तो उसमें जो स्कोर कार्ड आते हैं उसके माध्यम से कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा। जैसे कि वो आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा कि क्या चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तब तक आप ये पैराग्राफ देखिए और मतलब छोटा, ठीक है, टाइपिंग देखना है देख लीजिए आप, या पाँच छः मिनट आगे करके देख सकते हैं, मैंने वहाँ बता रखा है, ठीक है। मैं अब इसको क्या कर रहा हूँ, डबल स्पीड पर करने वाला हूँ, जिससे आपका टाइम थोड़ा बच जाएगा, ठीक है। तो ये आप देखिए, बगल में आपको देखिए स्पीड का आइकन शो हो रहा होगा, स्पीड दिख रही है स्पीडोमीटर से, टाइमिंग ऊपर चल रहा है और ये लाइव टाइपिंग चल रहा है। और बैक स्पेस का बिल्कुल भी मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा। एक भी वर्ड अगर बैक जाते हुए देखे तो बता देना, एक भी सिंगल बैक आपको नहीं दिखेगा, अगर गलत होता है तो गलत होता है, ठीक है। आगे बताऊँगा कि क्या चीज़ इसमें मुझे दिक्कत दे रही है और काफ़ी स्टूडेंट को दिक्कत वो दे सकती है। तो चलिए अब मैं इसे स्पीड में कर देता हूँ, तो आप देख लीजिए, नहीं तो पाँच छः मिनट के बाद इसको वीडियो को देख लेना, तो वहाँ से मैंने ये चीज़ें बताना स्टार्ट की हैं, ठीक है। चलिए।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मेरी टाइपिंग कंप्लीट हो गई है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये एक्सरसाइज नंबर ट्वेंटी थी और दस मिनट की टाइपिंग की है मैंने, जिसमें जो मेरी स्पीड निकल कर आ रही है वो है फोर्टी थ्री पॉइंट एट, ये नेट स्पीड है, ग्रॉस फोर्टी सेवन थी और एरर हिट्स की हैं थर्टी नाइन, ठीक है, उनतालीस गलती हैं और एरर उनतालीस हैं और एरर हिट्स क्योंकि पाँच का एक होता है ना, तो एरर हिट्स वन नाइन्टी फाइव है। अब इसमें दोस्तों दिक्कत क्या हो रही है मैं वो बता देता हूँ। देखो इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे कि ये आपको दिख रहा होगा एक वर्ड, जैसे टी एच जे कर दिया, होना था दा, यहाँ टेली इस टी एल ई सी लिखा मैंने, टी एल ई सी, और ये मुझे लग रहा था गलत हो गया, ठीक है, मुझे पता चल गया था गलत है, तो मैंने क्या करा, बैक बैक स्पेस दबा दिया तो ये वर्ड पूरा हट जाता है।
तो इसमें होता क्या है दोस्तों, जैसे मान के चलिए यही टेलीस्कोप लिखा था, अगर मान के चलिए अगर टेलीस्कोप ये होता है तो मेरे से क्या सी की जगह ये आ गया एस, ठीक है ना, एस की जगह सी आ गया, सॉरी। तो ये मैंने क्या करा, फिर स्पेस दबा दिया, आगे बढ़ गया, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, अगर अगर एक भी वर्ड इसमें मान के चलिए टेलीस्कोप लिखा है, अगर आपसे ये वर्ड भी गलत हो गया तो वो पूरा गलत, पूरा वर्ड जो है गलत मानता है। अब Ntpc में पता नहीं कैसे लेंगे कि जो ये वर्ड है टेलीस्कोप, जो टेलीस्कोप आपको दिख रहा है, मान के इसमें क्या होता है, इसमें अगर एक वर्ड गलत हो गया तो मान के पूरा वर्ड ही आपका ये गलत चला जाएगा। अब Ntpc में पता नहीं है कि एक इस, इसके गलती, इसकी गलती के चक्कर में पूरा वर्ड गलत करेंगे या फिर अकेला अकेला इसे ही गलत करेंगे। ये Ntpc में डाउट निकल कर आ रहा है कि अगर मान के चलिए मैंने अपना ही नाम लिख दिया R A H U L, ये पांच वर्ड मिलके एक वर्ड बनाता है, एक वो बनाता है आपका वर्ड, ठीक है, पांच स्ट्रोक बन के। मान के चलिए मैंने यहाँ तक सही किया और ये गलत हो गया, तो अगर मैं इस इस सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग कर रहा हूँ, है ना, या फिर और मैंने तो और यूज़ नहीं करता, यही बेस्ट है, ठीक है। तो इस पर ये क्या हुआ, अगर मैंने यह गलती कर दी, ये तीन सही करे थे, तो ये पूरा पूरा गलत मानता है वो, ठीक है, इस पूरे को हटा देगा। और Ntpc में अगर हो सकता है ऐसा हो कि मान के चलिए मैंने तीन सही करे और एक ये गलती की, ये भी सही कर दिया मैंने, ठीक है, तो हो सकता है इस अकेले को काउंट करे। देखिए अगर इस अकेले को काउंट करता है, थोड़ा और क्लियर कर देते हैं, ठीक है, अगर इस अकेले को काउंट करता है, इस पूरे की पूरे को काटने की जगह इस अकेले को काटेगा, तब तो हमारे लिए बेनिफिट है। अगर वो एक वर्ड के चक्कर में, इसके चक्कर में पूरा वर्ड हटा देता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है हमको, क्योंकि अगर एक स्ट्रोक हटाएगा तब तो ठीक है। अगर हम मान के चलिए किसी ने सौ स्ट्रोक गलत कर दिए तो पाँच स्ट्रोक पर एक गलती होती है, यानी कि उसकी गलती कितनी हुई, बीस। और अगर यहीं वो पूरा वर्ड ही हटा दे, पूरा वर्ड, और इस तरीके से अगर आप कितनी गलती कर देते हैं चालीस, तो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत हानिकारक है। देखिए यहाँ सौ गलती हैं, फिर भी आपकी जो मार्क्स नंबर आपके जो वर्ड आ रहे हैं वो बीस हैं, पर यहाँ चालीस गलती मानी जाएंगी, क्योंकि एक अगर एक भी इस, आपने इसमें से गलत कर दिया तो पूरा हटेगा। तो ये दिक्कत आ रही है कि वहाँ पर वो कैसे कैलकुलेशन करने वाले हैं कि केवल एक स्ट्रोक को काउंट करेंगे या फिर जो है पूरा वर्ड अगर आप एक गलत कर देते हैं, मान के चलिए यू या वी आ गया, तो इस पूरे को गलत करेंगे। अब ये डाउट है कि वो इस पर टाइपिंग लेंगे या इस पर, क्योंकि अभी ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरा रिजल्ट है जो आपको दिख रहा होगा, थोड़ा जूम कर देता हूँ मैं, ठीक है। तो इसको देखिए, मेरे टोटल जो वर्ड है वो है थ्री नाइन्टी टू, और मैं मानता हूँ मैं इसको एक अप्रॉक्स ले लेता हूँ चार सौ। अपनी गलती कितनी माफ़ है, मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था जो रेलवे का फॉर्मूला है, पाँच परसेंट गलती माफ़ करेगा, तो चालीस का पाँच परसेंट कितना होता है बीस, और मेरी गलती कितनी है थर्टी नाइन, थर्टीन, मैं मान रहा हूँ चालीस गलती है, ठीक है, चालीस गलती है, तो बीस तो मेरी माफ़ हो गई, बची कितनी बीस गलती। तो बीस गलती को क्या करता है वो, जो बीस गलती है उसको दस से इंटू करता है, दस से इंटू करेगा कितने, दो सौ क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे दो सौ वर्ड मानता है फिर उसको वो। तो चार सौ मैंने टोटल वर्ड टाइप किए, दो सौ को क्या कर देगा इसमें से हटा देगा फिर, तो टोटल वर्ड हुए दो सौ, और दो सौ पे सिलेक्शन नहीं होता है, सिलेक्शन होगा तीन सौ वर्ड पे, क्योंकि तीन सौ पे ही आपकी तीस स्पीड आएगी, अगर यहाँ से निकालेंगे तो बीस स्पीड। तो ये है इसका फंडा, ठीक है। अगर मैंने इस इस स्पीड से देखूँ, इस नज़रिए से, तो यहाँ पर हो गया मैं फेल। बट अगर मैं दूसरा चीज़ दिखाता हूँ आपको, जो मैंने इसके पहले वाली टाइपिंग की थी, आज ही की है, देखिए अभी बीस एक्सरसाइज थी, ये उन्नीस वाली है, इसमें मेरे वर्ड चार सौ बहत्तर, मैं मान के चल रहा हूँ चार सौ अस्सी है, इसमें गलती मेरी है पचास, तो पाँच परसेंट माफ होगा, यानी कि इसका पाँच परसेंट इसका तो इसका पाँच परसेंट होगा चौबीस चौबीस माप हो गई तो गलती कितनी बची? छब्बीस छब्बीस का दस से इंटू करूँगा, दो सौ साठ इसमें से घट जाएंगे तो जीरो बचेगा, आठ में छः गए दो, चार में दो, दो सौ बीस वर्ड यहाँ से क्या होगा मेरे आएंगे, तो दो सौ बीस वर्ड पर क्या होगा, यहाँ पर दो सौ बीस वो दो सौ बीस वर्ड बचेंगे, तो मेरी टाइपिंग कितनी आएगी बाईस, तो यहाँ पर भी फेल हो गया। अब चलिए एक और चीज़ दिखाता हूँ। बाकी स्पीड आप देख सकते हैं, स्पीड में कोई दिक्कत नहीं है, स्पीड तो मेरी ठीक ठाक आती है, बस बाकी गलतियों पर थोड़ा वो करना है काम। तो देखिए यहाँ पर तो आपको भी गलतियों पर काम करना है, ठीक है। और स्टार्टिंग में क्या करना है आपको स्लो स्लो टाइपिंग करनी। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर चार सौ तिहत्तर हैं और उनतालीस मेरे वर्ड गलत हैं, तो यहाँ पर भी सेम सिचुएशन होगी। ये अठारहवीं एक्सरसाइज थी, इससे पहले कल मैंने की थी सत्रह, तो देखिए कितनी गलती हुई है। तो कल से तो मैंने इंप्रूव कर लिया, कल देखिए छिहत्तर गलती, चार सौ इकसठ वर्ड, ठीक है, और सारे दस दस मिनट के हैं, ऐसा नहीं है किसी भी एक मिनट में, ठीक है। बाकी स्पीड आप देख सकते हैं पचास बयालीस चलिए, यहाँ पर देखिए एट्टी थ्री वर्ड गलत हुआ है। तो कल देखिए कल कितने वर्ड गलत हो रहे थे, कल यहाँ पर मैं थोड़ा रोका था इसको, फोर्टी सिक्स पर रुक गया था, तो हालांकि फिर भी बहुत सारे वर्ड जो है गलत हुए। यहाँ पर देखिए वर्ड मेरे कितने थे फोर एट सेवन, तो मान के चलिए मैं पाँच सौ वर्ड मानता हूँ और गलती मान लेता हूँ मैं छियालीस, तो पाँच सौ वर्ड का अगर हम पाँच परसेंट निकालेंगे तो कितना होगा, पच्चीस गलतियाँ, तो पच्चीस तो इसमें से माइनस हो जाएंगी, वो माफ़ हो जाएंगी हमारी, तो कितनी बचेंगी इक्कीस, इक्कीस गलती बचेंगी, दस से इंटू करेंगे दो सौ दस वर्ड, तो दो सौ दस वर्ड इसमें से हटाएंगे तो हमारा बचेगा यहाँ पर कितना बचेगा, चार में से दो गए दो, दो सौ नब्बे बचेगा, यानी कि उनतीस हमारी टाइपिंग आ गई। और यहीं अगर ये गलती मेरी चौबीस होती तो ठीक है, ये छोड़िए, मान के चलिए पाँच सौ वर्ड मैंने टाइप कर दिए और मेरी गलती यहाँ पर कितनी है, बीस गलती होती, मतलब काटने बीस टोटल मेरी गलती होती चालीस, तो बीस तो वो माफ़ कर देता, बीस इसमें से काटता, यानी दो सौ वर्ड काटता, तो दो सौ वर्ड इसमें से काटता तो वर्ड कितने बचे तीन सौ, तो मेरा यहाँ पर सिलेक्शन हो गया था। तो आपको गलतियाँ मिनिमम से मिनिमम करनी है, ठीक है। तो ये था इस वीडियो में, और बाकी आप बताइए आपकी स्पीड क्या आ रही है और कितने मिनट कर रहे हैं। मैं मेरी एक्चुअल टाइपिंग है दस मिनट और डेली में जो है आधा घंटा करता हूँ थर्टी मिनट, और दस दस मिनट के स्लॉट लगाता हूँ, ठीक है, और उसमें देखता हूँ। तो देखिए आपको यहाँ पर देखिए कितनी गलती उनतालीस, यहाँ पर देखिए फिफ्टी गलती है, यहाँ पर थर्टी नाइन, ठीक है, यहाँ पर भी थर्टी नाइन है। और कल देखिए छिहत्तर, तिरासी, छियालीस, तो कल से मैंने इंप्रूव किया। तो आपको भी ये करना है, शुरुआत में जो इंप्रूवमेंट के लिए मैंने जो चीज़ अपनाई वो है कि स्लो स्लो करता हूँ, और अगर गलतियाँ मेरे से ज़्यादा हो जाती है पाँच मिनट के अंदर, मान के चलिए पाँच मिनट में से बीस गलती हो गई, तो मैं क्या करता हूँ उसको फिर स्लो कर देता हूँ टाइपिंग को अपनी। टाइपिंग तो मेरी देखिए स्पीड, स्पीड तो स्पीड की दिक्कत नहीं है मुझे, स्पीड तो निकल जाएगी, एरर पर थोड़ा काम करना है, तो एरर मेरे काम का, एरर जो है कम हो जाएंगे, मैं डेली का आधा घंटा दूंगा तो ही हो जाएंगे मेरे, ठीक है। मैं ज़्यादा टाइपिंग करता नहीं हूँ, इतनी करता हूँ। कल मैं आपको इसके बाद दिखाऊंगा, बीस, बीस है ना, तो इक्कीस, बाईस और तेईस करके दिखाऊंगा, तो वहाँ पर क्या इंप्रूवमेंट है वो आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो और मैं क्या कर सकता हूँ इंप्रूवमेंट के लिए, पहली टिप्स तो ये है कि स्लो स्लो करना है और ध्यान देना कि स्पीड कहाँ पर आ रही है, ठीक है। बाद में फिर आपको तेज़ कर देना अगर आपका वर्ड ठीक ठाक चल रहे हैं तो। और बाकी ये वाला डाउट तो पता ही नहीं है कि कैसे क्लियर होगा कि केवल एक स्ट्रोक के चक्कर में पूरा वर्ड गलत करेंगे या केवल एक स्ट्रोक के चक्कर में एक स्ट्रोक ही गलत करेंगे। तो ये अगर किसी को ढंग से मालूम हो तो बता सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक कर देना, भोपाल जोन से जो भी है वो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ऐसी ही टिप्स बताते रहूँगा Railway ntpc के रिगार्डिंग, ठीक है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, और ढेर सारी वीडियो बना रखी है वो जरूर देख लेना।